ओम शांति। आज 7 दिसंबर 2022 के साकार मधुर महावाक्य है। आज की मधुर मुरली में बाबा हम सबको याद की सब्जेक्ट पर विशेष अटेंशन खिंचवा रहे हैं। आप बच्चों को याद की यात्रा में रहना है, इसे रूहानी यात्रा कहा जाता है। चलते फिरते उठते बैठते भी याद की यात्रा में रहो, एक बाबा याद रहे। ऐसे बच्चे जो याद की यात्रा में रहते हैं, पिछाड़ी के समय उन्हें निरंतर याद बनी रहेगी, अंतिम दृश्य को देखते रहेंगे, उन्हें साक्षात्कार होगा। अगर कोई पुरुषार्थ में ढीले होंगे तो उन्हें बहुत पश्चाताप होगा कि हमने बाबा का बनकर के भी इतना अच्छा पुरुषार्थ नहीं किया, फिर उस समय क्या कर सकेंगे। बाबा ने सावधान किया, बच्चे अभी पुरुषार्थ करने का समय है। एक दिन भी कोई अच्छी रीति याद करे तो कर्मातीत बन जाए। ये याद की सब्जेक्ट बहुत महत्वपूर्ण है। बहुत बच्चे बाबा को भूल जाते हैं, पाप करते रहते हैं, सोचते हैं बाबा को क्या पता। बाबा ने कहा, भक्ति में भी आप जो कुछ करते थे फल मिलता था, और अब तो बाबा सम्मुख आया है, तो ये मत सोचो को बाबा को कैसे पता चलता है या बाबा को नहीं पता। बाबा बच्चों को यहाँ समझा रहे हैं कि बच्चे घर गृहस्थ में रहते भी पवित्र बनकर मुझे याद करो, तब सच्ची शांति का अनुभव करेंगे। बाबा ही सदगति दाता है, पतित पावन है, गाइड है। बाबा कहते हैं आप बच्चे आगे और मैं आपके पीछे हूँ आपकी संभाल के लिए, क्योंकि ये गौशाला है। भक्ति में कहते हैं कि गुरु से आगे नहीं जाना। यहाँ पर तो बाबा कहते हैं कि आप बच्चे आगे, मैं आपके पीछे हूँ आपकी संभाल के लिए। गौओं की संभाल करनी पड़ती है, कोई इधर उधर ना चले जाए। बाबा ने याद दिलाया कि इस समय आप बच्चों को अपनी पूरी तैयारी रखनी है कि अब वापस घर जाना है। अब जो पुरुषार्थ करेंगे वो कल्प कल्प के लिए हो जाएगा। अगर पुरुषार्थ में ढीले होंगे तो अंत में बहुत पश्चाताप करना पड़ेगा। अच्छे संस्कार धारण करो। बुरे संस्कार अच्छे संस्कार दो प्रकार के होते हैं। देवी देवताओं के अच्छे संस्कार होते हैं। आप दैवी दुनिया में जा रहे हो तो जो पुराने संस्कार हैं वो मिटा देने हैं। सुनते हैं बाबा के मधुर बोल। बाबा कहते हैं, मीठे बच्चे, तुम्हें अच्छे संस्कार धारण कर पतितों को पावन बनाने की सर्विस करनी है, अंधों की लाठी बनना है।
सबके लिए सहारा बनना है। अच्छे संस्कार धारण कर पतितों को पावन बनाने की सर्विस करनी है, अंधों की लाठी बनना है। क्वेश्चन है, पिछाड़ी के समय कौन सी अवस्था आनी है? पिछाड़ी के समय निरंतर रूहानी यात्रा करते रहेंगे, बैठे बैठे साक्षात्कार होंगे, बाप और वर्षा याद आता रहेगा, वैकुंठ देखते रहेंगे। बस अब हम ये प्रारब्ध पाएंगे, हर्षित होते रहेंगे। परंतु अच्छा पुरुषार्थ नहीं किया तो पछताना भी पड़ेगा, सजाओं का भी साक्षात्कार करेंगे। गीता रात के राही थक मत जाना, सुबह की मंजिल दूर नहीं। ओम शांति। यह रूहानी यात्रा सबसे जास्ती महत्व इस रूहानी यात्रा का है। यह ईश्वरीय भाषा अथवा भाषण, तुम भी भाषण करते हो ना? बाबा कहते सबसे जास्ती तो मैं भाषण करता हूँ, क्योंकि मैं ज्ञान सागर हूँ। फिर पतित दुनिया, पतित दुनिया को पावन बनाना मेरा काम है। सदगति दाता पतित पावन मैं हूँ। ज्ञान से सदगति होती है। बाबा कहते वास्तव में मेरा नाम भी एक है, ज्ञान का सागर और सदगति दाता एक को ही कहेंगे, बहुतों को तो नहीं कह सकते। दूसरे मनुष्य ये भी समझते हैं कि ड्रामा है, चक्र भी दिखाते हैं, परंतु चक्र क्या यूं भिन्न भिन्न दिखाते, चक्र का भी ज्ञान चाहिए। लाखों वर्ष कह देने से कोई बात का विचार भी नहीं कर सकते। बाप को कहते सबका सदगति दाता लिबरेटर। इतनी आत्माएं जो ऊपर से आई हैं, पहले यहाँ नहीं थी, फिर ज़रूर नहीं होंगी, तो इतने सबको कौन आकर वापस ले जाएंगे? गाइड तो है ही परम पिता परमात्मा। हमारा गाइड कौन? परम पिता परमात्मा। गाइड अर्थात जो आगे रास्ता दिखाता चले। गाते हैं पतित पावन गाइड है, सबका सदगति दाता है। गुरु होता है गति करने वाला। गुरु को आगे, फॉलोअर्स को पीछे रखा जाता है। यहाँ ऐसी बात नहीं है। यहाँ तो बाबा कहते बच्चे तुम आगे चलो, क्योंकि गौशाला भी है, गौओं के पीछे पीछे गवाला रहता है, नहीं तो गौएं इधर उधर चली जाएं। बाप भी पिछाड़ी में रहते हैं। आजकल भक्त लोग समझते हैं आगे महात्मा जी हों, उनसे आगे जाना बेइज्जती समझते हैं। बाबा कहेंगे बच्चे तुम आगे हो। बाप को तो पिछाड़ी में सारी नजर रखनी पड़ती है कि कोई खा ना जाए। मिसाल है ना, शेर रे शेर, परंतु शेर था नहीं। तुम्हारे लिए भी कहते हैं, ये बीके तो कहते हैं विनाश होगा, होता नहीं, होना तो जरूर है। आगे चल मनुष्य समझ जाएंगे बरोबर विनाश का समय है। तुम बच्चे जानते हो विनाश किस लिए है, दुनिया को कुछ मालूम नहीं। अच्छा, महाभारत लड़ाई के बाद क्या हुआ किसी को पता नहीं। तुम बच्चे भी नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार जानते हो।
हमें बाबा की मदद है। जानते हो बाबा आए हैं पतितों को पावन बनाने, तो बच्चों को यही सर्विस कर ऊंच पद पाना है, पतितों को पावन बनाना है, अंधों की लाठी बनना है। रास्ता बताया जाता अल्लाह और बे, बस फिर पढ़ाई बहुत सहज है। झाड़ सामने खड़ा है, त्रिमूर्ति नंबर वन है शिव के साथ, त्रिमूर्ति मशहूर है, शिव परमात्मा उनसे भी ऊंच है, वह फिर भी सूक्ष्म है, उनसे ऊंच है परमात्मा, परंतु उसका नाम रूप देश काल कुछ भी नहीं जानते। तुम बच्चे भी पहले नहीं जानते थे, दिन प्रतिदिन सब कुछ समझाया जा रहा है, अब तुम समझ चुके हो हम आत्मा है। करेंगे पाँच सेकंड के लिए अभ्यास। भ्रिकुटी के बीच मैं ज्योति बिंदु शुद्ध पवित्र आत्मा हूँ। तुम बच्चे समझ चुके हो हम आत्मा हैं, संस्कार आत्मा में भरते हैं, अच्छे व बुरे संस्कार आत्मा में हैं। इस समय अच्छे संस्कार बहुत कम हैं, बाकी हैं बुरे गिरने के संस्कार। इस समय कोई भी अच्छे संस्कार नहीं कहेंगे, यह रावण राज्य है। मायावी दुनिया में कोई अच्छे कोई बुरे तो होते ही हैं, कोई पाप करते होंगे कहेंगे इनके संस्कार अच्छे नहीं। बुरे संस्कार वाले अच्छे संस्कार वाले देवताओं के आगे जाकर उनकी महिमा गाते हैं। भारत बिल्कुल अच्छे संस्कार वाला था, अब बुरे संस्कार वाला है। मनुष्य को ये भी पता नहीं। बाबा समझाते जो ऊपर से नई आत्माएं आती हैं, पहले अच्छे संस्कार वाली होती हैं, फिर बुरी हो जाती हैं, फिर उनको ही तमो प्रधान से सतो प्रधान जरूर होना है। भारत के ही चित्र सामने हैं, बुरे संस्कार वाले बैठ देवताओं का वर्णन करते हैं, क्योंकि वो हैं दैवी गुण वाले, ये है आसुरी अवगुणों वाले। समझते हैं बेविकार में जाना आसुरी स्वभाव है, इसलिए सन्यासी भाग जाते हैं। फिर कहते हैं मैं फलाने सन्यासी का फॉलोअर्स हूँ, परंतु सब तो फॉलो करते ही नहीं, फॉलो ही नहीं करते तो फॉलोअर कैसे हुए? जानते हो देवी देवता पवित्र प्रवृत्ति मार्ग के थे, वही अब अपवित्र बन गए। बाबा समझाते तुमने पूरे चौरासी जन्म लिए, दैवी दुनिया आसुरी दुनिया गाई जाती है। अब तुम समझते हो रावण के कारण इतना दुख हुआ है। बाबा सम्मुख समझाते तुम ही पूज्य थे, फिर पुजारी बने। रावण का अर्थ है पांच विकार, काम क्रोध लोभ मोह अहंकार, सब दुखों का मूल ये पांच विकार है। तुम ही पूज्य थे, अब पुजारी बने, फिर मैं आके पूज्य बनाता हूँ। बाप तो सदा पूज्य है, ब्रह्मा को एवर पूज्य नहीं कहेंगे। एवर पूज्य एक बाप है जो कहते हैं मैं तुम्हें 21 जन्म के लिए पूज्य बनाता हूँ। बहुत ढेर की ढेर देवियां हैं, तुम बहुतों ने मिलकर भारत को पावन बनाया। अब तुम्हारी बुद्धि में फर्स्ट क्लास नॉलेज है कि सृष्टि चक्र कैसे फिरता है। बाप सारा राज समझाकर अपने साथ रूहानी यात्रा पे ले जाते हैं। ये है स्पिरिचुअल फादर, रूहों का पिता, आत्माओं का बाप। उनकी महिमा गाते हैं, हे पतित पावन आओ। परंतु मनुष्य समझते हैं आत्मा पतित होती है, कई फिर नहीं भी समझते। बुरे और अच्छे संस्कार आत्मा में ही हैं, आत्मा ही दुख उठाती है। तो बाबा समझाते, बच्चे सर्विस करो, पाप आत्माओं को पावन पुण्य आत्मा बनाओ। भारत का गायन है, भारत जैसा पुण्य आत्मा कोई नहीं। शिव पर बलि भी भारत में चढ़ते हैं, परंतु अर्थ नहीं समझते। समझते हम शिवपुरी मुक्ति धाम में चले जाएंगे। ऐसे नहीं कि सेकंड में उनको मुक्ति मिलती है। हाँ, जो पाप किए हुए हैं उनसे मुक्ति मिलती है, बाकी वापस स्वीट होम में कोई जा नहीं सकते। स्वीट होम है माता पिता का घर। मनुष्य कुछ भी जानते नहीं, अंधश्रद्धा से सिर्फ ईश्वर कह देते। जब ईश्वर एक है फिर माता पिता क्यों कहते हैं? वह रचता तो जो माता भी होगी, नहीं तो रचना कैसे हो? तो मात पिता हम बालक तेरे, तो बालक जिस्मानी ठहरे ना। शिव बाबा ब्रह्मा मुख द्वारा तुम्हें अपना बनाते हैं, इनमें प्रवेश कर एडॉप्ट करते हैं। अब तुम बाप द्वारा समुख सुन रहे हो, फिर पाँच चार वर्ष के बाद सुनेंगे। अब जो तुम लिख रहे हो वह सब खत्म हो जाएगा। फिर ये बातें बताई कौन? समझो कोई नीचे से पुराने कागज आदि निकालते हैं जिससे शास्त्र बैठ बनाते, फिर भी भक्ति मार्ग वाले वही शास्त्र निकालेंगे, कोई नए नहीं बनाए। ड्रामा प्लान अनुसार नीचे से वही निकलने होंगे। गीता, भागवत, महाभारत, रामायण फिर भी वही बनेंगे। स्वर्ग की सामग्री भी वही बननी है जो कल्प पहले थी। हम अभी समझते हैं स्वर्ग में जाकर ऐसे से महल बनाएंगे। तुम बच्चों को स्थायी खुशी रहनी चाहिए, हम जाकर प्रिंस बनेंगे। खुशी रहनी चाहिए, हम जाएंगे प्रिंस बनेंगे। अगर निश्चय नहीं तो स्कूल में जैसे बेसमझ बैठे हों, यहाँ भी अगर नॉलेज समझकर किसको समझाते नहीं तो बेसमझ हुए। राजाएं तो बनने हैं, फिर कोई सूर्यवंशी में बनेंगे, कोई चंद्रवंशी में। पढ़ाई में बहुत बहुत फर्क पड़ जाता। बाबा तो अच्छी रीति समझाते, बच्चों को अच्छी रीति पुरुषार्थ करना है। बाप और क्या करेंगे, समझाएंगे रूहानी यात्रा पे रहो, और कुछ नहीं समझा सकते तो चित्रों पे समझाओ। ये भी देखते हो जिनको समझाते हैं वो तीखे हो जाते हैं। और धर्म वाले भी आते हैं। बाबा ने साक्षात्कार तो पहले भी कराए कि इब्राहिम, बौद्ध, क्राइस्ट भी आएंगे। ये समझने की बातें हैं, बिल्कुल ही सहज है। सृष्टि चक्र को समझाना बहुत सहज है, मुश्किल बात है बाप की याद में रहना।
ज्ञान को समझना सहज है। ये चक्र कैसे चलता है युगों का, ये भी सहज समझना है, लेकिन मुश्किल है याद में रहना। पवित्र भी बन जाएं, डिफिकल्ट है रूहानी यात्रा जिसमें थक जाते हैं। अगर सारा दिन याद ठहर जाए फिर तो कर्मातीत अवस्था हो जाए। स्कूल में पास तो तब होंगे जब रिजल्ट निकलेगी। मुख्य रूहानी यात्रा की बात, रूहानी यात्रा ये बहुत अच्छा अक्षर है। योग में मेहनत है, हठ योग सिखाने वाले बहुत हैं। ये है रूहानी योग, तुम्हारे सिवाय कोई समझा नहीं सकते। इस राजयोग से मनुष्य पतित से पावन हो सकते हैं। ये योग बाबा और तुम बच्चे ही सिखा सकते हैं। ये राजयोग या तो बाबा सिखा सकते हैं या आप बच्चे जिन्होंने सीखा है कि अपने को आत्मा निश्चय करो, सर्व संबंध एक के साथ जोड़ो, ऐसे बच्चे सिखा सकते हैं। बाहर में जब सब सुनेंगे कहेंगे हमारा योग ठीक है और सब झूठे योग हैं। बाहर में भी बच्चों को जाना तो है ना, इस योग को कोई जानते नहीं। ये योग सिखाने के लिए बाहर भी बच्चों को जाना है। इसका नाम ये राजयोग है। बाहर सिखाए जाते हैं हठ योग। भगवान वाच, मैं तुम्हें राजयोग सिखाता हूँ, वह हठ योग मनुष्य सिखाते हैं। अब भगवान कौन? श्री कृष्ण ने तो योग से इतना पद पाया। भगवान ऊंचे से ऊंचा निराकार है, तो बीज और झाड़ का ज्ञान बहुत सहज है, बाकी याद में नहीं रह सकते। झाड़ आदि का राज बहुत सहज है किसी को समझाना। बच्चे बहुत अच्छी रीति समझाते भी हैं, बाकी योग में मेहनत है। घड़ी घड़ी एक दो को सावधानी देते रहो तो भी अहो भाग्य। एक दूसरे को याद दिलाते रहो, पूछते रहो, बाबा याद है, शिव बाबा याद है। अगर ये मेहनत करते रहो तो अहो भाग्य। समझते हैं सहज भी है तो मुश्किल भी है, बहुत फेल होते हैं, इसलिए कहते हैं हमें योग में बिठाओ, हमें शांति पसंद आती है, शांति का नाम सुना है। कोई कहते हैं निष्ठा में हमें शांति मिलती है, ये भी गपोड़ा है। आधा घंटा योग में बैठकर चले गए, वो कोई शांति नहीं, वह अल्पकाल की हो गई। शांति तब मिल सकती है जब ग्रस्त व्यवहार में रहते पवित्र बन रूहानी यात्रा पे रहें, ऑफिस में बैठे, घर में बैठे यात्रा करते रहें। जो अवस्था तुम्हारी पिछाड़ी आनी है, बैठे बैठे साक्षात्कार करते रहेंगे। बाप और वर्षा याद आता रहेगा, वैकुंठ देखते रहेंगे। बस अब हम ये प्रारब्ध पाएंगे। पिछाड़ी में बहुत साक्षात्कार होंगे, पछताना भी यहीं पर ही होगा जब देखेंगे कि फलाने फलाने क्या बनते और हम क्या बन रहे हैं। यहीं पर ही पश्चाताप भी होगा कि वो तो हम इतना जो पहले हमसे चले वो क्या बनते हैं, हम क्या बनते हैं।
जब देखेंगे फलाने फलाने क्या बनते हैं, हम क्या बनते हैं, सजाएं भी बहुत खाएंगे। बाप कहेंगे हम तो बहुत समझाते रहे और तुमने समझा नहीं। सिवाय प्रूफ किसी को सजा नहीं मिल सकती। साक्षात्कार कराकर फिर सजा देते हैं तो बच्चों को अच्छी रीति समझाया जाता। अभी पुरुषार्थ नहीं करेंगे तो कल्प कल्प ऐसा ही ढीला पुरुषार्थ होगा। अभी पुरुषार्थ नहीं करेंगे तो कल्प कल्प ऐसे ही ढीला पुरुषार्थ होगा। अब तुम समझ सकते हो हमसे फलाने ऊंच पद पाएंगे। सर्विस का बहुत शौक है, कोई आए तो हम उन्हें रास्ता बताएं, इतना हर्ष रहता है। डूबे हुए को पार कराना है। तैरने वाले जो होते हैं झट कूद पड़ते हैं, गाते हैं नैया मेरी पार लगाओ। बाप हमें सच्चा रास्ता बता रहे हैं, हमें फरमान मिला है, कोई भी आए तो उनका अपना लक्ष्य बताना है। बाकी शास्त्र आदि सब भक्ति कल्ट के हैं। पतित पावन एक बाप है जो आकर गीता ज्ञान सुनाते हैं। श्री श्री 108 ये रुद्र अर्थात शिव निराकार की माला है, निराकार आकर पढ़ाते हैं। ये कोई शास्त्रों का ज्ञान नहीं, हमें तो बाबा ज्ञान सुनाते हैं। महिमा बाप की है, ज्ञान का सागर वो है। ऐसे समझाना चाहिए जो वो कोई बात बीच में कर ना सके और कोई बात बीच में ना कर सके। हम बेहद बाप से पढ़ते हैं, वही सबका सदगति दाता है। इस पर जोर देना चाहिए। नहीं समझते तो छोड़ दो, बोलो तुम देवता धर्म के नहीं हो, ये रास्ता छोड़ दो। परंतु समझाने की हिम्मत चाहिए। सन्यासी भी कोई कोई आ जाते हैं, आगे चल वृद्धि को पाएंगे। कुंभ मेले पर कितने ढेर आते हैं स्नान करने। दिन प्रतिदिन भक्ति भी तमो प्रधान होती जाती है। इसको फॉल ऑफ पंप कहा जाता। ये भी खेल है, इसमें दिखाते हैं दुनिया विनाश कैसे होती है। अब उसकी पंप है। तुम बच्चों को सदैव नशा रहना चाहिए कि बाबा हमें पढ़ाते हैं। बहुत नशा होना चाहिए, बाबा हमें पढ़ाते हैं, बाबा हमें सुख धाम का रास्ता बताते हैं। अगर हम औरों को रास्ता ना बताएं तो बच्चे कैसे कहलाएं? अगर हम औरों को रास्ता नहीं बताएं तो बच्चे कैसे कहलाएं? उल्टी चलन से इज्जत गवा देते हैं। बहुत बच्चे समझते हैं हम पाप करते हैं, बाबा को मालूम थोड़ी पड़ता है। अरे भक्ति मार्ग में भी मुझे सब मालूम पड़ता है, तब तुम्हें फल मिलता है। बाप को तो तरस पड़ता है, बच्चे अभी तक भी छिपा कर भूले करते रहते हैं, जैसे कि बाबा को पहचाना ही नहीं, भूले करते रहते हैं। बाबा को तो सब पता चलता है, समझते नहीं। सरल शब्दों में हमें अपनी भूल को कबूल कर लेना है, बाबा को सच बता देना है। कोई भूल हो जाती है, सच बताएंगे तो सच्चे दिल पर साहिब राजी। अच्छा, मीठे मीठे सिक्के बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते, रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते, गुड मॉर्निंग, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। धारणा के लिए सार पहले पॉइंट है, रूहानी यात्रा पर रहने के लिए एक दो को सावधान करते रहना है। कर्मातीत अवस्था में जाने के लिए सारा दिन याद में रहने की मेहनत करनी है। कर्मातीत अवस्था में जाने के लिए सारा दिन याद में रहने की मेहनत करनी है। कोई भी उल्टी चलन नहीं चलनी, सबको सुखधाम का रास्ता बताना है, सर्विस का शौक रखना है। वरदान है संकल्प से भी मेरेपन की मैल को समाप्त कर बोझ से हल्का रहने वाले फरिश्ता भव। संकल्प से भी मेरेपन की मैल को समाप्त कर बोझ से हल्का रहने वाले फरिश्ता भव। मेरेपन का विस्तार ही बोझ है। कोई भी मेरापन, मेरा स्वभाव, मेरा संस्कार, मेरी नेचर, कुछ भी मेरा है तो बोझ है। बोझ वाला उड़ नहीं सकता, फरिश्ता बन नहीं सकता। संकल्प में भी मेरेपन का भान आया तो समझो मैले हो गए। किसी भी चीज पर मैल चढ़ जाए तो मैल का बोझ हो जाएगा। तो सब बोझ बाबा के हवाले कर मेरेपन की मैल को समाप्त कर दो तो फरिश्ता बन जाएंगे। सारे बोझ बाबा को देकर मेरेपन की मैल को समाप्त कर दो तो फरिश्ता बन जाएंगे। स्लोगन है, हर परिस्थिति में फुल पास होने वाले ही मास्टर सर्वशक्तिवान है। हर परिस्थिति में फुल पास होने वाले ही मास्टर सर्वशक्तिवान है। आज मेरा मेरा सब बाबा को समर्पित कर देंगे, अनुभव करेंगे मैं मेरेपन से मुक्त, मैं फरिश्ता हूँ। मैंने मेरापन बाबा को समर्पित किया है। मेरे बाबा में सब मेरे समाये हैं। मेरापन आत्मा को मैला करता है। मैंपन मेरेपन की मैल से मुक्त, मैं फरिश्ता हूं, मैं प्रकाशमयी काया में हूं।
बाबा से स्वयं में शक्तियों को आता अनुभव करें। महाज्योति की शक्तियां मुझे बोझ मुक्त कर रही हैं। मैं फरिश्ता हूं। मैंपन से मुक्त होकर मैं आत्मा उज्जवल बन गई, चमकदार बन गई, डबल लाइट बन गई। मैं फरिश्ता हूँ। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया।
और अब सुनते हैं आज का अव्यक्त GYANMOTI.